नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BEd Integrated कोर्स में नामांकन के लिए इस दिन से करें आवेदन। jute, कागज, कपड़े के साथ ही अब 120 micron की मोटाई वाले प्लास्टिक थैले का होगा इस्तेमाल। जमुई की वायरल गर्ल Seema को लगेंगे उच्च क्वालिटी के कृत्रिम पैर। केंद्र सरकार ने 280 ग्रामीण सड़क और चौरासी पुलों के निर्माण की दी मंजूरी। कप्तान रोहित शर्मा हुए corona पॉजिटिव। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BEd Integrated कोर्स में नामांकन के लिए इस दिन से करें आवेदन। चार वर्षीय BEd Integrated कोर्स में नामांकन करवाने के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए अहम सूचना। आपको बता दें कि BEd Integrated कोर्स में नामांकन कराने के लिए एक जुलाई से आवेदन लिए जाएंगे। इच्छुक विद्यार्थियों इस कोर्स के लिए एक जुलाई से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख आठ अगस्त निर्धारित की गई है। नामांकन प्रक्रिया की जिम्मेदारी भी राज्यपाल सह कुलाधिपति के द्वारा नोडल विश्वविद्यालय के रूप में ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा को दी गई है। वहीं चार वर्षीय Integrated BEd 2022 की प्रवेश परीक्षा 21 अगस्त को परीक्षा आयोजित की जाएगी। अभ्यर्थी 18 अगस्त से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। jute, कागज, कपड़े के साथ ही अब 120 micron की मोटाई वाले प्लास्टिक थैले का होगा इस्तेमाल। एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल पर रोक लगाई जा रही है। इसको देखते हुए सिंगल यूज प्लास्टिक के निस्तारण के लिए दुकानदारों को एक साल का समय दिया गया था। इससे पहले 30 सितंबर 2021 तक सरकार ने पॉलीथीन बैग की मोटाई 50 micron से बढ़ाकर 75 micron कर दिया था, जो कि इकतीस दिसंबर 2022 को 75 से 120 micron कर दी गई है। इसके साथ ही 100 micron से नीचे के बैनर पोस्टर पर भी रोक है। इस पर उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि प्लास्टिक की जगह कागज, कपड़े और jute के बैग का इस्तेमाल किया जाएगा। उनतीस जून को छात्र युवा का आंदोलन। बिहार में लगातार अग्निपथ स्कीम को लेकर प्रदर्शन किए गए और अभी भी इसकी आग खत्म नहीं हुई है। छात्र अभी भी हिंसक बने हुए हैं। लगातार एक सप्ताह हिंसक प्रदर्शन करने के बाद और भारी संख्या में सरकारी संपत्ति को क्षति पहुंचाने के बाद अब छात्र उनतीस जून को प्रदर्शन करने वाले हैं, जिसे कुछ चंद विपक्षी राजनीतिक पार्टियां समर्थन कर रही है। इस बीच उनतीस जून को राज्य के छात्र युवा संगठन की तरफ से विधानसभा मार्च निकाला जाएगा, जिसका भाकपा माले समर्थन कर रही है। भाकपा के राज्य सचिव राम नरेश पांडे ने कहा है कि अग्निपथ योजना देश और युवाओं के भविष्य के साथ केवल मजाक है। हम इसके खिलाफ सदन में सड़क तक संघर्ष करने के लिए तैयार हैं। जमुई की वायरल गर्ल Seema को लगेंगे उच्च क्वालिटी के कृत्रिम पैर। अभी कुछ दिन पहले बिहार की एक बेटी का वीडियो वायरल हुआ था, जो कि एक पैरों पर चलकर स्कूल जा रही थी। वीडियो वायरल होने के बाद बिहार सरकार द्वारा Seema के कृत्रिम पैर लगाए गए हैं। हालांकि अब जमुई की वायरल गर्ल Seema को उच्च कोटि का कृत्रिम पैर लगाया जाएगा। जिला प्रशासन की पहल पर Seema को कानपुर में हाई क्वालिटी का पैर लगेगा। इसी सप्ताह वो अपने माता पिता के साथ कानपुर के लिए रवाना होगी। उसकी प्रतिभा और लगन को देखते हुए बीते कुछ दिनों पहले ही उसे कृत्रिम पैर उपलब्ध कराया गया था। केंद्र सरकार ने दो सौ अस्सी ग्रामीण सड़क और चौरासी पुलों के निर्माण को दी मंजूरी। अब गांव तक जाने वाली हर सड़क दुरुस्त होगी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत केंद्र सरकार ने बिहार की दो सौ अस्सी सड़क और चौरासी पुलों के निर्माण को मंजूरी दे दी है। ग्रामीण कार्य मंत्री ने कहा है कि दो सौ अस्सी सड़क और चौरासी पुलों के निर्माण पर सोलह सौ तीन करोड़ में राज्य सरकार भी खर्च करेगी। इस राशि में से नौ सौ करोड़ केंद्र तो वहीं 650 करोड़ राज्य सरकार खर्च करेगी। इन सड़कों और पुलों के निर्माण को जल्द टेंडर निकाला जाएगा। कोशिश होगी कि दो तीन वर्षों में इन सड़कों और पुलों का निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाए। छठे विषय के तौर पर vocational subject लेना हुआ अनिवार्य। बिहार के ऐसे बत्तीस स्कूल जिसमें नामांकन लेने वाले विज्ञान, कला और वाणिज्य संकाय के छात्रों को छठे विषय के तौर एक ट्रेड लेना अनिवार्य होगा। आपको बता दें कि बिहार बोर्ड ने ऐसे बत्तीस स्कूलों में vocational subject पढ़ाना अनिवार्य कर दिया है। इंटर में नामांकन लेने वाले छात्रों को इन विषयों का चयन करना होगा। इसमें हर स्कूल में दो दो ट्रेड की पढ़ाई होगी। हर ट्रेड में पच्चीस सीटें अनिवार्य की गई है। ये स्कूल सबसे ज्यादा पटना जिले में है, इसकी संख्या तेरह बताई गई है। इसके अलावा नालंदा, सिवान, सासाराम में तीन, मुजफ्फरपुर और भागलपुर में पांच, दरभंगा में चार, सारण, भोजपुर और कटिहार में दो दो स्कूल शामिल है। corona की चौथी लहर आने की संभावना ना के बराबर। देश सहित बिहार में भी corona के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। राहत की बात यह है कि corona के मामलों में लगातार वृद्धि नहीं देखी जा रही है। इस बीच एक और राहत वाली खबर यह आई है कि इस बार corona के उतने केसेस देखने को नहीं मिलेंगे जितने ज्यादा अन्य लहरों में देखने को मिले थे। डॉक्टर का मानना है कि अगर corona का कोई डेल्टा में खतरनाक वेरिएंट सामने नहीं आता है तो चौथी लहर के आने की आशंका ना के बराबर है। हाँ, अगर corona वायरस के केस रोजाना तीन सौ पचास से अधिक आते हैं तो चौथी लहर मानी जा सकती है। वहीं पटना में corona ने एक बार फिर से रफ्तार पकड़ी है। प्रतिदिन पचहत्तर की औसत से मिलने वाले मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन दस से बारह दिन के बाद संक्रमितों की संख्या घटने की संभावना जताई गई है। petrol diesel के दाम में कहीं बढ़ोतरी तो कहीं देखी गई कमी। petrol diesel की कीमतों ने आम जनजीवन को त्रस्त कर दिया है। इस बीच राज्य भर में कहीं petrol diesel के दाम बढ़े तो कहीं पर दाम घटने की वजह से थोड़ी बहुत लोगों को राहत मिली है। वहीं राजधानी पटना, मुजफ्फरपुर और भागलपुर में petrol diesel की कीमतों में कोई बदलाव नहीं हुआ तो अररिया और कटिहार में थोड़ी बढ़त देखी गई है। इस बीच पूर्णिया, गया, दरभंगा और मधुबनी में लोगों को राहत देते हुए petrol और diesel दोनों के दाम घटा दिए गए हैं। आपको बता दें कि राजधानी पटना में रविवार को petrol diesel की कीमतों में कोई चेंज नहीं आया। petrol लीटर एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए तो diesel चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए के हिसाब से बिक रहा है। इसके साथ ही राज्य के प्रमुख शहर भागलपुर और मुजफ्फरपुर में भी petrol diesel की कीमत में कोई बदलाव नहीं हुआ है। पटना जू में Farm House बनेगा Selfie Point. पटना जू में घूमने जाने वाले लोगों को अब कुछ अलग देखने को और करने को मिलने वाला है। जी हां, कुछ ऐसा ही हुआ है। जू में बने Farm House लोगों को आकर्षित करेंगे। आपको बता दें कि पटना जू में घूमने आने वाले दर्शक अब रंग बिरंगे और खुशबूदार फूलों के बीच में फुर्सत के पल बिता सकेंगे। जू प्रशासन की तरफ से लोगों को आकर्षित करने और वहां तैयार किए गए Farm House की खूबसूरती को बढ़ाने के उद्देश्य से करीब बीस अलग अलग प्रजातियों के ऑर्किड प्लांट लगाए गए हैं। इसके साथ ही पटना जू का ये एरिया लोगों के लिए Selfie Point बनने वाला है। यही नहीं, पटना जू में घूमने आने वाले दर्शक अब खूब रंग बिरंगे और खुशबूदार फलों के बीच फुर्सत के पल बिता सकेंगे। जू प्रशासन की तरफ से लोगों को आकर्षित करने और वहां तैयार किए गए Farm House की खूबसूरती को बढ़ाने के उद्देश्य से करीब बीस अलग अलग प्रजातियों के ऑर्किड प्लांट लगाए गए हैं। Drug Inspector निकला धन कुबेर। बिहार के भ्रष्ट अधिकारियों पर निगरानी विभाग लगातार शिकंजा कस रही है। अवैध तरीके से अर्जित संपत्तियों पर लगातार छापे मारे जा रहे हैं।
इस बीच निगरानी विभाग को एक और बड़ी सफलता मिली है। आपको बता दें कि निगरानी ब्यूरो की टीम ने बीते दिन ड्रग इंस्पेक्टर जितेंद्र कुमार के चार ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की। अवैध कमाई की बदौलत पटना, गया समेत अन्य कई शहरों में जमीन के प्लॉट, मकान और फ्लैट खरीद ली है। चार करोड़ से ज्यादा कैश घर में मिले हैं, जो एक रिकॉर्ड है। जितेंद्र कुमार के घर में मौजूद आधा दर्जन से अधिक गोदरेज की अलमारी को खोला गया तो इनमें रखे बड़े बड़े झोलों में पाँच सौ एवं दो हजार के नोटों की गड्डियां मिली। सभी झोलों में रखे नोटों को निकालकर गिनने का सिलसिला जब शुरू हुआ तो निगरानी ब्यूरो के कर्मी परेशान हो गए। Nikhil Anand ने Uddhav Thackeray को याद दिलाई सुशांत सिंह राजपूत की केस। बॉलीवुड अभिनेता बिहार के सुशांत सिंह राजपूत के निधन को दो साल गुजर गए, लेकिन सुशांत का मामला अभी तक कोई अंजाम नहीं पहुंच सका है। हालांकि बिहार भाजपा प्रवक्ता Nikhil Anand ने महाराष्ट्र में मची सियासी घटना के बीच Uddhav Thackeray को सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान केस की याद दिलाई। Nikhil Anand ने बीते दिन एक वीडियो जारी कर कहा कि पिता Uddhav Thackeray, पुत्र आदित्य ठाकरे और भोंपू संजय राउत को ईश्वर सजा जरूर देगा। इन लोगों ने सबूत मिटाया, लेकिन भाग्य का लिखा कैसे मिटाओगे? सीबीआई भले सबूत ना जुटा पाई हो और कोर्ट भले न्याय ना दे, ईश्वर जरूर न्याय देगा। विशेष निगरानी इकाई के हत्थे चढ़े एक आईएएस अधिकारी। बिहार सरकार लगातार भ्रष्ट अधिकारियों पर शिकंजा कस रही है। बीते दिन भी एक भ्रष्ट ड्रग्स के इंस्पेक्टर के ठिकानों पर छापेमारी की गई। इस बीच बिहार में विशेष निगरानी इकाई ने भ्रष्टाचार के मामले में आरोपी त्रिपुरा कैडर के आईएएस अधिकारी अभिषेक कुमार सिंह के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। अब तक की जांच में उन पर गया डीएम रहने के दौरान अवैध तरीके से लकड़ी कटवाने का आरोप लगाया गया था, जिसको लेकर उन्हें सस्पेंड किया गया है और एफआईआर दर्ज की गई। हालांकि अभिषेक सिंह को उनके मूल कैडर वापस भेज दिया गया है और अब एसवीयू को उनसे पूछताछ के लिए बुलाने में काफी मशक्कत करनी पड़ेगी। इस मामले में दोष साबित होने पर भी उन पर कार्रवाई करने के लिए त्रिपुरा और केंद्र सरकार दोनों से अनुमति लेनी होगी। साल के आखिरी महीने तक पूरी होगी सहायक प्रधानाध्यापक की नियुक्ति। राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों में बावन विषयों के लिए सहायक प्रधानाध्यापक की कुल चार हजार छह सौ अड़तीस पदों के लिए बहाली प्रक्रिया अधीन है। इसको लेकर शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने सहायक प्राध्यापक की नियुक्ति से संबंधित रिपोर्ट ली। शिक्षा मंत्री ने कहा कि सहायक प्रधानाध्यापक की नियुक्ति में तेजी लाने की जरूरत है। इसके बाद शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने सहायक प्राध्यापक के पदों पर इकतीस दिसंबर दो हजार बाईस तक बहाली करने का निर्देश दिया है। corona के मामलों में उतार चढ़ाव जारी। बिहार में लगातार corona के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। बिहार में ही नहीं, देश भर में भी corona के मामलों में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। राहत की बात यह है कि corona के मामलों में लगातार वृद्धि देखने को नहीं मिल रही है। बीते दिन देश भर में भी आज जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कुल ग्यारह हजार सात सौ उनचालीस नए मामले सामने आए हैं। भारत का सक्रिय केस सहित वर्तमान में इक्यानवे हजार सात सौ उनासी है। केरल ने पिछले चौबीस घंटे में नौ सौ छब्बीस सक्रिय मामलों की वृद्धि दर्ज की है, जबकि महाराष्ट्र ने चार सौ पचास मामले दर्ज किए। वहीं तमिलनाडु ने सात सौ अड़तीस, तेलंगाना में दो सौ चौहत्तर, पश्चिम बंगाल ने पिछले चौबीस घंटे में चार सौ साठ सक्रिय मामले दर्ज किए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा corona के मामलों में वृद्धि के बाद कुछ राज्यों में कोविड नाइन्टीन परीक्षण को तेज करने के लिए कहा गया था। वहीं भारत के स्वास्थ्य विशेषज्ञ ने शनिवार को कहा है कि corona के वर्तमान इजाफे का कारण ओमिक्रॉन के variant B A point one, B A point two और B A point two point three eight हो सकता है।
कप्तान रोहित शर्मा हुए corona पॉजिटिव। भारत की टीम इंग्लैंड में एकमात्र टेस्ट मैच खेलने से पहले लिसेस्टर में वार्म अप मैच खेल रही है। इस बीच खबर यह आई है कि टीम के कप्तान रोहित शर्मा कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। जी हां, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा बीते दिन रैपिड एंटीजन टेस्ट में corona संक्रमित पाए गए। इसकी जानकारी बीसीसीआई ने ट्विटर के जरिए दी। साथ ही बताया कि कप्तान रोहित शर्मा फिलहाल टीम होटल में आइसोलेशन में है और बीसीसीआई की मेडिकल टीम की देखरेख में है। मालूम हो कि भारत और इंग्लैंड के बीच एकमात्र टेस्ट की शुरुआत एक जुलाई से होगी। ये पिछले साल हुई टेस्ट सीरीज का हिस्सा है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है कमल कुमार, सलीम भाई, गुड्डू बाबू, सिद्धार्थ कुमार, कौशल सिंह, अरुण प्रभाकर, मोहम्मद राजा, राजू कुमार, रंजीत मिश्रा, संजय कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, क्या आप भी प्लास्टिक पर लगाए जा रहे प्रतिबंध के समर्थन में है या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।